दोस्तों, जो आपका eot crane है, eot का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रिक ओवरहेड ट्रेवलिंग क्रेन, जो आपका डबल गडर का है, 50 बाय 15 टन फाइडल कंपनी का क्रेन है। इसमें जो आपका प्रोटेक्टिव पैनल रहता है, इसमें क्या-क्या फॉल्ट आता है और किस तरह से फॉल्ट को आपको ठीक करना है, आज मैं आप लोगों के साथ अपना जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है वो शेयर करूंगा और प्रैक्टिकल तरीका से ही समझाऊंगा। इस वीडियो को देखने के बाद जब आप प्रैक्टिकल में काम कीजिएगा तो आपको फॉल्ट ठीक करने में काफ़ी हेल्प मिलेगा। अभी पहला जो एक नंबर आपका फॉल्ट है जो आपका सबसे ज़्यादा होता है, जब आप 50 बाय 15 टन का क्रेन में काम कीजिएगा तो इसमें आपका दो गो ट्रांसफार्मर देखने के लिए मिलेगा। एक रहेगा आपका कंट्रोल ट्रांसफार्मर और दूसरा रहेगा आपका लाइटिंग ट्रांसफार्मर। जो लाइटिंग ट्रांसफार्मर है ये रहता है आपका 2.5 के वी ए का। जो आपका कंट्रोल ट्रांसफार्मर है जिससे 110 वोल्ट आउट होता है वो रहता है 2.0 के वी ए का। तो इसका जो आपका डीएसएल सप्लाई से दो गो फेज आ रहा है, 415 वोल्ट हो रहा है। ज़्यादातर क्या होता है इसमें जो आपका वायर रहता है, वायर ज़्यादातर आपका लूज हो जाता है। लूज के चलते ही हर बार क्या होता है, ब्रेकडाउन आ जाता है। जब आप इलेक्ट्रिक overhead crane में मेंटेनेंस कीजिएगा, जिसको हम लोग बोलते हैं TPM, total preventive maintenance, तो जो आपका प्रोटेक्टिव पैनल है, जितना सारा कंट्रोल वायर है और पावर का वायर है, इसको आपको अच्छा से टाइट करना है। जब आप अच्छा से टाइट कीजिएगा उससे पहले एयर प्रेशर से बिल्कुल क्लीन कर लेना है। जितना अच्छा क्लीन रहेगा उतना कम ब्रेकडाउन आएगा। अभी दो नंबर पॉइंट में आ जाता है कि क्रेन में जितना सारा वायर है इसको हम अच्छा से टाइट करके रखे हैं। अगर अच्छा से टाइट रहेगा तो ब्रेकडाउन बहुत कम आएगा। अभी यहाँ से जो आपका 15 नंबर 16 नंबर कनेक्टर में आ रहा है, कभी-कभी क्या होता है ये कनेक्टर के पास से भी आपका वायर लूज रहता है। अभी दोनों फेज आ रहा है ट्रांसफार्मर का प्राइमरी साइड में। अगर ट्रांसफार्मर में कुछ भी फॉल्ट होगा या कोई कारण से अगर आपका ट्रांसफार्मर जल जाएगा तो ये जो प्राइमरी साइड में 20 एम्पियर का एमसीबी लगा हुआ है ये आपका बार-बार ट्रिप होगा। अगर ट्रांसफार्मर आपका नहीं जला है, बिल्कुल भी सही है, जब आप 20 नंबर और 21 नंबर या ट्रांसफार्मर का जो सेकेंडरी साइड है, क्योंकि ये जो आपका ट्रांसफार्मर है ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, जब आप बाल फोल्डर से 20 नंबर 21 नंबर में चेक कीजिएगा तो देखिएगा हर बार क्या देखने के लिए मिलता है कि बाल फोल्डर आपका नहीं जल रहा है। और जब आपका सेकेंडरी साइड में बाल फोल्डर नहीं जलेगा, उसी को देख के आपको समझ जाना है कि ये जो हमारा डीएसएल से सप्लाई आ रहा है दो गो फेज, ये ठीक से नहीं आ रहा है। उस टाइम ये जो एमसीबी में आप बाल फोल्डर से चेक कीजिएगा तभी आपको कंफर्म हो जाएगा दोनों फेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। ज़्यादातर इसमें क्या होता है, ये वायर कटने का और वायर लूज होने का ही बहुत ज़्यादा ब्रेकडाउन मिलता है। इसीलिए जब आप टीपीएम कीजिएगा, मतलब टोटल प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, जितना सारा वायर है अच्छा से आपको टाइट करके रखना है। अगर ये जो आपका ट्रांसफार्मर है सेकेंडरी साइड से आपको 230 वोल्ट आउट हो रहा है, तो इसमें एगो एमसीबी लगा हुआ फिर 20 एम्पियर का। अभी जब आप 20 एम्पियर को एमसीबी को उठा रहे हैं तो एमसीबी आपका ट्रिप हो जा रहा है, और एक बार जैसे ही उठाए तो एमसीबी फिर दोबारा उठ गया। मतलब कि जो आपका एग्जॉस्ट फैन है, केबिन फैन है, केबिन लाइट है, इसी में कहीं ना कहीं आपका शॉर्ट सर्किट हो रहा है। क्योंकि जो आपका एमसीबी है, एमसीबी में आपको दो गो प्रोटेक्शन मिल जाता है, एक होता है आपका ओवरलोड, दूसरा होता है आपका शॉर्ट सर्किट। तो 20 एम्पियर से ज़्यादा होगा तब भी आपका एमसीबी ट्रिप होगा। अगर 20 एम्पियर से ज़्यादा नहीं है, कंटिन्यू आपका क्रेन चल रहा है, अचानक क्या हुआ, जैसे ही आपका ये जो एग्जॉस्ट फैन है, एग्जॉस्ट फैन का एमसीबी जैसे ही उठा रहे हैं तुरंत आपका एमसीबी ट्रिप हो जा रहा है। तो जैसे ही आपका एमसीबी ट्रिप हो जा रहा है, इसी को देख के ही आपको समझ जाना है कि जो आपका एग्जॉस्ट फैन है एक तो आपका जल गया है, नहीं तो जो आपका फेज और न्यूट्रल का वायर है इसमें कहीं ना कहीं आपका शॉर्ट सर्किट हो रहा है। ये जो छः नंबर, सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर, दस नंबर, ग्यारह नंबर, बारह नंबर, तेरह नंबर, इसमें से कोई भी एमसीबी में इस टाइप का फॉल्ट देखने के लिए मिलेगा, तुरंत आपको समझ जाना है कि न्यूट्रल और फेज में कहीं शॉर्ट सर्किट हो रहा है, नहीं तो कोई एग्जॉस्ट फैन है या केबिन फैन है या केबिन लाइट है, इसका केबिल पे भी शॉर्ट सर्किट हो सकता है, नहीं तो एग्जॉस्ट फैन या केबिन फैन या लाइट ये आपका ख़राब हो गया है, इसके अंदर में जो वाइंडिंग है ये आपका जल गया है, इसी के चलते जो आपका एमसीबी है ये आपका बार बार ट्रिप हो रहा है। और ये जो आपका सॉकेट है, सॉकेट में एक छः एम्पियर का लोड देना चाहिए। जब आप इससे ज़्यादा, मतलब ये जो आपका जितना सारा एमसीबी है ये ज़्यादातर आपका छः एम्पियर का रहता है, छः एम्पियर से ज़्यादा जैसे ही लोड दीजिएगा तब भी आपका एमसीबी ट्रिप होने लगेगा। इसी को देख के ही आपको समझ जाना पड़ेगा।
कि एमसीबी हमारा कम का है, छः एम्पियर से ज़्यादा होगा तभी ट्रिप होगा। और ये आपका मेन एमसीबी है, इसीलिए आपका 20 एम्पियर का रहता है। और इसका सबसे आसान तरीका क्या है कि एमसीबी अगर आपका ट्रिप हो रहा है तो आपको पहले देखना है कि कितना एम्पियर का लगा हुआ है और एमसीबी क्यों बार बार ट्रिप हो रहा है, शॉर्ट सर्किट के चलते हो रहा है या ओवरलोड के चलते हो रहा है। ओवरलोड में अगर आपको चेक करना है तो एक किलोमीटर लेके भी आप चेक कर सकते हैं, तब भी आपका कन्फर्म हो जाएगा। अभी ये जो एग्जॉस्ट फैन है, जो इलेक्ट्रिक overhead crane में जो डबल गडर का crane है, जो आपका crane ऑपरेटर रहता है वो क्या बोल रहा है, इस चीज़ को आपको अच्छा से पहले सुनना है, उसके बाद आपको काम करना है। अगर आपको बोल रहा है कि एग्जॉस्ट फैन हमारा नहीं चल रहा है तो पहले आपको देखना है ये जो छः नंबर एमसीबी है इसका इनपुट में फेज सप्लाई आ रहा है या नहीं आ रहा है। इसीलिए हम लोग यहाँ से बाल फोल्डर से चेक करते हैं। एक आपका 415 वोल्ट का भी बाल फोल्डर रहता है, एक आपका सिंगल बाल फोल्डर भी रहता है। इस जगह में आप सिंगल बाल फोल्डर से भी चेक कर सकते हैं और डबल वाला बाल फोल्डर से भी चेक कर सकते हैं कि फेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। बाल फोल्डर में दो गो लीड रहता है, एक लीड आपको इनपुट में लगाना है, एक लीड आपको न्यूट्रल में लगाना है, तभी आपको कन्फर्म हो जाएगा कि एमसीबी तक आपका फेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर यहाँ तक फेज सप्लाई आपका ठीक आ रहा है तो इसका आउटपुट में, आउटपुट में मतलब यहाँ से जो आपका फेज सप्लाई आउट हुआ ये 24 नंबर कनेक्टर में आया, कनेक्टर में आने के बाद आपका एग्जॉस्ट फैन में आया। इसके बीच में जो वायर है, वायर अगर कोई कारण से अर्थ के साथ आपका टच हो जाएगा, मतलब इलेक्ट्रिक overhead crane जो है कंटिन्यू चलता रहता है। कभी कभी क्या होता है, ये वायर जो है खींच के भी बॉडी के साथ टच हो जाता है, तब भी आपका ये एमसीबी ट्रिप होगा। वीडियो को अगर अच्छा से देखिएगा और अच्छा से हर बात को सुनिएगा तब आपका जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो बहुत अच्छा बन जाएगा। और अभी जो मैं ऑनलाइन क्लास देता हूँ, आप भी ऑनलाइन क्लास ले सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। अभी बहुत सारा जो फ्रेंड है मेरे पास से ऑनलाइन क्लास ले रहा है। अभी ये जो इलेक्ट्रिक ओवरहेड ट्रैवलिंग crane है, इसका बेसिक नॉलेज किस तरह से मिलेगा और किस तरह से आपको क्वेश्चन पूछना है और बाकी जितना सारा फ्रेंड है सबके साथ जान पहचान किस तरह से होगा, जब तक आप ऑनलाइन क्लास में बात नहीं कीजिएगा मेरे साथ और जिस तरह से आपके अंदर में डाउट है जब तक आप हमसे पूछिएगा नहीं एक एक फॉल्ट के बारे में, या जब आप प्रैक्टिकल में कोई कंपनी में काम कर रहे हैं आपको जब तक कोई गाइडलाइन देने वाला नहीं मिलेगा तब तक क्या होता है, प्रैक्टिकल नॉलेज बनना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसी के लिए हमने क्या किया, ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट किया क्या आपके साथ हमारा डायरेक्ट बात हो जाएगा और जो जो आपके अंदर में डाउट है सारा डाउट भी आपका क्लियर हो जाएगा और आपके अंदर में कुछ डाउट भी नहीं रहेगा। अभी जो आपका प्रोडक्टिव पैनल है, प्रोडक्टिव पैनल में जो आपका ये लाइन कॉन्टेक्टर रहता है, ये लाइन कॉन्टेक्टर में आपका किस टाइप का फॉल्ट देखने के लिए मिलता है ना, ये ड्राइवर आपको क्या बोल रहा है, जिसको हम लोग क्रेन ऑपरेटर बोलते हैं, कि ये जो आपका लाइन कॉन्टेक्टर है जैसे ही गाड़ी को ऑन करते हैं ये बार बार हमारा बंद हो जाता है। जो आपका एसएमएस है, स्टील मेल्टिंग शॉप, इसमें जैसे ही आपका फर्नेस के पास आता है तब भी ये क्रेन जो है हमारा बंद हो जाता है। मतलब ये जो लाइन कॉन्टेक्टर है ये आपका बंद हो जाता है। तो इस टाइप का अगर आपको फॉल्ट के बारे में बोल रहा है तो आप क्या-क्या चेक कीजिएगा। मतलब जब आपका जो इलेक्ट्रिक overhead crane है ये नॉर्मल में जब हम ये पुश बटन को दबा के ऑन कर रहे हैं तब आपका ये जो लाइन कॉन्टेक्टर है ये तो ऑन हो रहा है, लेकिन जब हम एलटी को चला के लेके आ रहे हैं, एलटी मतलब लॉन्ग ट्रेवल, तब क्या हो रहा है, जैसे ही आपका फर्निस के पास आ रहा है तभी आपका ये जो मेन कॉन्टेक्टर है ये आपका बंद हो जा रहा है। इसमें जो आपका सबसे ज़्यादा फॉल्ट रहता है, जो आपका डीएसएल बसबार है, फर्निस के सामने में डीएसएल बसबार अप डाउन टेढ़ा मेढ़ा रहता है, एक इसके चलते आपका बार बार ये जो मेन कॉन्टेक्टर है ये आपका ट्रिप हो जाता है। और नहीं तो जो आपका ये बी फेज और वाई फेज आ रहा है, इसमें इस जगह में आपका क्या लगा हुआ रहता है, करंट कलेक्टर लगा हुआ रहता है। अगर कोई कारण से करंट कलेक्टर अप डाउन हो रहा है या ठीक से कनेक्ट नहीं हो रहा है तभी आपका क्या होगा, ये लाइन कॉन्टेक्टर आपका बंद हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा जो डबल गडर का क्रेन है इसमें आपको फॉल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। इसीलिए जो आपका 50 बाय 15 टन का क्रेन है इसमें अगर जो करंट कलेक्टर रहता है वो दो दो करके लगा दीजिएगा तो इस टाइप का आपको फॉल्ट देखने के लिए नहीं मिलेगा। इसके बाद भी अगर इस टाइप का फॉल्ट देखने के लिए मिल रहा है तो उस टाइम क्या करना पड़ता है, देखना पड़ता है कि बी फेज में के चलते हो रहा है ना वाई फेज के चलते हो रहा है ना आर फेज के चलते हो रहा है। अगर ये जो बी फेज है बी फेज के चलते हो रहा है तब हम लोग क्या करते हैं, ये बी फेज वाला जो हमारा सप्लाई है इसको खोल कर हम आर में लगा देते हैं। इसके बाद से क्या होता है, लाइन कॉन्टेक्टर आपका ट्रिप होना बंद हो जाता है। अभी ये जितना सारा फॉल्ट के बारे में बता रहा हूँ, एक जो हमने ऑनलाइन क्लास देता हूँ, कभी-कभी 9 बजे से लेके रात को 12 बजे तक क्लास दे देता हूँ। जब तक ये जो ड्राइंग है या कुछ फॉल्ट है क्लीन आपको जब तक समझ में नहीं आएगा तब तक तो क्लास छोड़ नहीं सकते हैं, इसीलिए जितना सारा फ्रेंड है सबसे पूछना पड़ता है कि आपके अंदर में और कुछ डाउट है या नहीं है। जब तक डाउट क्लियर नहीं होता है तब तक आपका क्लास कंटिन्यू चलता रहता है। अभी ये जिस जो मैं करंट कलेक्टर का फॉल्ट के बारे में बताया हूँ, जब आप एसएमएस प्लांट में ड्यूटी कीजिएगा तो ये फॉल्ट 100 में से 100% आपको देखने के लिए मिलेगा ही। जब कंपनी थोड़ा नया रहता है तो उस टाइम ये फॉल्ट आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। जैसे ही 5 साल 6 साल 10 साल हो जाता है तो ड्राइवर आपको हमेशा देखिएगा बोलेगा ही कि जो हम crane को ऑन कर रहे हैं उसको ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर वगैरह ये सब तो कुछ बोलेगा नहीं crane ऑपरेटर, वो बोलेगा बार बार हमारा गाड़ी जो है वो बंद हो जा रहा है या बार बार आपका गाड़ी ट्रिप हो रहा है, इसको सही करके दीजिए। तो इस जगह में आप फेज चेंज करके भी सही कर सकते हैं, नहीं तो जो आपका करंट कलेक्टर है ये आप अगर दो दो करके लगा दीजिएगा तो इस टाइप का फॉल्ट देखने के लिए नहीं मिलेगा। बहुत सा crane में क्या होता है, जो आपका करंट कलेक्टर है ये एक एक करके लगा हुआ रहता है, इसीलिए क्या होता है बार बार जो ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर है ये आपका ट्रिप हो जाता है। इसको हम लोग मेन कॉन्ट्रैक्टर भी बोलते हैं। अभी ये जो आपका कंट्रोल वायर है, जितना बड़ा आपका सर्किट है, जब आप टीपीएम कीजिएगा टोटल प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, जितना सारा वायर है सबको बहुत अच्छा से टाइट करना है, क्योंकि इलेक्ट्रिक overhead crane में सबसे ज़्यादा फॉल्ट आता है लूज कॉन्टैक्ट का। मतलब कोई कनेक्टर से एक वायर लूज हो गया, या ट्रांसफार्मर का प्राइमरी साइड में कोई एक वायर लूज हो गया, या जो आपका मास्टर कंट्रोल है यहाँ से कहीं एक वायर लूज हो गया, यही सब फॉल्ट आपको देखने के लिए ज़्यादा मिलेगा। अगर आप सारा वायर को टाइट करके रख दीजिएगा तो देखिएगा बहुत कम फॉल्ट आएगा। किस टाइप का फॉल्ट आएगा, जो आपका कंट्रोल के लिए ट्रांसफार्मर लगा हुआ है 415 वोल्ट, ये 415 वोल्ट कभी-कभी क्या होता है ठीक से नहीं मिलता है। और ये जो 17 नंबर 18 नंबर कनेक्टर है या एमसीबी का इनपुट है, इस जगह में जब आप बाल फोल्डर में चेक कीजिएगा, जो आपका 415 वाला बाल फोल्डर है तो एमसीबी का इनपुट में दोनों में लगाइएगा तो देखिएगा आपका बाल फोल्डर नहीं जल रहा है। और कभी अगर बाल फोल्डर आपका जल रहा है तो कन्फर्म किस तरह से करना है कि जो करंट कलेक्टर है इसी में आपका प्रॉब्लम है। देखिएगा जो आपका इलेक्ट्रिक overhead crane है इसका जब आपका एलटी चला के लेके आएगा, ठीक फर्निस के पास जैसे ही आएगा ये बाल फोल्डर आपका बंद हो जाएगा। तो उसी को देख के ही आपको समझ जाना है कि जो आपका डीएसएल सप्लाई है इसमें कहीं ना कहीं हमारा अप डाउन हो रहा है, ठीक से कनेक्ट नहीं हो रहा है, इसीलिए आपका जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है ये बार बार बंद हो जा रहा है। अभी यहाँ पे आपका सारा चीज़ सही है, तो एमसीबी में जो सप्लाई आया, ये सप्लाई कहाँ पे आएगा, जो आपका स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर में ये कितना वोल्ट का है, प्राइमरी में 415 वोल्ट देते हैं और सेकेंडरी से 110 वोल्ट आउट होता है एसी। अभी जब 33 नंबर 34 नंबर में चेक करेंगे तब हमको 110 वोल्ट मिलेगा मल्टीमीटर में। कभी-कभी क्या होता है, इस जगह पे भी जो आपका वायर है, वायर वगैरह आपका सारा चीज़ टाइट रहता है, तब भी क्या होता है कि कभी-कभी ये जो ट्रांसफार्मर का कनेक्टर, मतलब जिसको हम लोग टर्मिनल बोलते हैं, वहाँ से भी आपका कभी-कभी लूज हो जाता है। तो ट्रांसफार्मर का जो आपका टर्मिनल है इसको भी आपको अच्छा से टाइट करके रखना है। अभी यहाँ से जो न्यूट्रल सप्लाई आ रहा है, एक आपका इंडिकेशन लैम्प में जा रहा है और ए टू में जा रहा है। अभी ये जो 50 बाय 15 टन का crane है, ये कौन सा crane होता है, ज़्यादातर जब आप प्रैक्टिकल में काम कीजिएगा तो इसको बोला जाता है सेंटर crane या लेडल crane. इसमें क्या होता है, जब आपका फर्निस से हीट टैप होता है, मतलब जो लिक्विड मेटल है वो फर्निस टैप होने के बाद लेडल में गिरता है और गिरने के बाद आपका सीसीएम में आता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉन्टिन्यूअस कास्टिंग मशीन। इसमें जब लेकर आता ठीक उसी टाइम आप देखिएगा ये जो आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर है ये आपका ट्रिप हो गया है, अब दोबारा ऑन नहीं हो रहा है। तो उस टाइम आप क्या कीजिएगा, उस टाइम कुछ भी नहीं करना है, बहुत आसान तरीका है। अगर आप पहले से ये जो सेंटर crane है इसमें काम कर रहे हैं तो ये जो ए टू है ये तो आपको मालूम हो गया है कि ये हमारा न्यूट्रल सप्लाई है, ठीक है। तो तुरंत आपके पास जो बल्ब होल्डर है ए वन और ए टू में लगा के देखना है बल्ब होल्डर जल रहा है या नहीं जल रहा है। देखिएगा किसी भी हाल में आपका बल्ब होल्डर नहीं जलेगा। उस टाइम इस जगह में आपको मालूम है कि 110 वोल्ट इसका फेज सप्लाई हमारा ए वन में आ रहा है, तो कहीं से भी पैनल में कहीं भी अगर 110 वोल्ट वाला सप्लाई फेज वाला रहेगा, तुरंत इस जगह में डायरेक्ट जब दे दीजिएगा तो आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन हो जाएगा। मतलब ये यहाँ पे हमारा 110 वोल्ट सप्लाई है 34 नंबर कनेक्टर में, यहाँ पे एक वायर लगाए और डायरेक्ट ए वन में दे दिए, तो उस टाइम अगर सीक्वेंस चल रहा है, सीक्वेंस भी आपका नहीं टूटेगा ना crane आपका बंद होगा। और ये जो टोटल सर्किट है ये आपका बाईपास होके ये जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है ये आपका ऑन हो जाएगा। अगर इसी टाइम नीचे में बहुत सा देखिएगा प्लांट में जीएम रहता है, एजीएम रहता है, एचओडी रहता है, वो आपको देखेगा तो ये समझ जाएगा कि जो इलेक्ट्रीशियन है या इलेक्ट्रिक फोरमैन है ये बहुत अच्छा काम जानता है। crane जैसे ही बंद हुआ दो मिनट के अंदर में आपका चालू हो गया। अभी वो कभी नहीं ये सोचता है कि ये बाईपास करके चालू हुआ या कैसे भी चालू हुआ, मतलब crane जो चालू हो गया, लैडल आपका सीसीएम तक पहुंच गया, उसके बाद आप बिंदास होकर चेक करा सकते हैं कि आखिर इसका जो इंटरलॉक है इसमें कहाँ पे फॉल्ट है। अभी पाँच नंबर फॉल्ट में आ जाता है दोस्तों कि जब आप ये पुश बटन को दबा के रख रहे हैं तब तक ये क्या हो रहा है, ये जो मेन कॉन्ट्रैक्टर है जिसको हम लोग लाइन कॉन्ट्रैक्टर बोल रहे हैं ये ऑन रह रहा है। जैसे ही आप छोड़ दे रहे हैं तुरंत आपका बंद हो जा रहा है। मतलब ये जो आपका एनओ है, एनओ आपका खराब हो गया है, इसीलिए कॉन्ट्रैक्टर जो है आपका होल्ड नहीं हो पा रहा है। उस टाइम ये एनओ को आपको अच्छा से चेक करना है, तभी आपको फॉल्ट देखने के लिए मिल जाएगा। अभी छः नंबर पॉइंट में आ जाता है दोस्तों कि जो आपका crane ऑपरेटर रहता है वो आपको क्या बोल रहा है कि जो आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर है या मेन कॉन्ट्रैक्टर है वो तो ये नाम पकड़ के नहीं बोलता है, वो बोलता है कि गाड़ी हमारा ऑन नहीं हो रहा है। जब आपको इस टाइप का बात बोलेगा कि गाड़ी ऑन नहीं हो रहा है, उस टाइम आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। अगर टाइम है तो, अगर टाइम नहीं है तो बाईपास सर्किट किस तरह से करना है वो तो आपको मालूम हो गया है। जब आपको टाइम मिलेगा तो आपको एक लाइन से चेक करते हुए आना है। आपको जो crane ऑपरेटर है वो क्या बोल रहा है उसका बात के ऊपर आपको अच्छा से गौर करना है, क्योंकि जब तक आप crane ऑपरेटर से बात नहीं कीजिएगा तब तक जो फॉल्ट है उसको आप ठीक नहीं कर सकते हैं। इसीलिए जो crane ऑपरेटर रहता है इसके साथ आपको रिश्ता अच्छा बना के रखना है। अगर आपको बोल रहा है कि जो गाड़ी है ये हमारा ऑन नहीं हो रहा है तो पहले आपको देखना है कि जो मेन होस्ट है, एक्जुलरी होस्ट है, क्रॉस ट्रेवल है, लॉन्ग ट्रेवल है, ये जो चार गो मास्टर कंट्रोलर है ये आपका बीचों बीच है या नहीं है। मास्टर कंट्रोलर बीचों बीच रहेगा तभी आपका इसका एनसी किट जो है ये एनसी बनेगा। ज़्यादातर जब भी आपका ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन नहीं होता है सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं कि मास्टर कंट्रोल बीचों बीच है या नहीं है। अगर मास्टर कंट्रोल बीचों बीच है तब भी आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन नहीं हो रहा है, उस टाइम एक एक मास्टर कंट्रोल को खोल के इसका किट को आपको देखना पड़ेगा कि ठीक से एनसी बना है या नहीं बना है। अगर ठीक से एनसी नहीं बनेगा किसी भी हाल में ये जो लाइन कॉन्ट्रैक्टर है ये आपका ऑन नहीं होगा। और जिस तरह से दोस्तों मैं आप लोगों के साथ अपना जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ सेम टू सेम इसी तरह से काम करना पड़ता है और इसी तरह से चेक करना पड़ता है।
और शुरू में मैं आप लोगों को बताया हूँ कि अगर crane में टीपीएम किए हैं, मतलब टोटल प्रिवेंटिव मेंटेनेंस किए हैं, जितना सारा वायर है इसको भी आपको अच्छा से टाइट रखना है। ज़्यादातर क्या होता है, लूज के चलते भी इस टाइप का फॉल्ट आपको देखने के लिए मिलेगा। अभी जब आपको क्रेन ऑपरेटर बोल रहा है कि गाड़ी हमारा किसी भी हाल में बंद नहीं हो रहा है, उस टाइम आपको क्या चेक करना है कि ये जो हमारा ऑफ वाला पुश बटन है, ऑफ वाला पुश बटन नॉर्मल में क्या होता है, एनसी बना हुआ रहता है, ये एनओ बन रहा है या नहीं बन रहा है, क्योंकि जब तक ये एनओ नहीं बनेगा तब तक ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर किसी भी हाल में आपका बंद नहीं होगा। और जैसे मैं ऑनलाइन क्लास में मैं जब समझाता हूँ, पहले ये जो ड्राइंग है पहले बनाता हूँ, ऐसे अंदाज में कुछ बोल देने से नहीं होगा। अगर मैं आपको समझा रहा हूँ, ये ड्राइंग रहेगा तभी मैं आपको अच्छा से समझा सकता हूँ कि मास्टर कंट्रोल का जो किट है ये आपका एनसी बना हुआ रहता है, तभी तो कन्फर्म होगा। ये जो आपका ऑफ वाला पुश बटन है, ये जिस तरह से मैं वीडियो बना के आप लोगों को समझा रहा हूँ कि ये एनओ होगा, तो ये जो आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर है ये आपका बंद होना चाहिए, क्योंकि जो आपका ऑन वाला पुश बटन है इसका इनपुट से होल्डिंग सप्लाई लिया हुआ है, इसीलिए ऑफ वाला दबाने के बाद आपका बंद होना चाहिए। या जो पैनल लॉक वाला है इसको भी जब आप लॉक कीजिएगा ये एनओ हो जाएगा, ठीक है, मतलब उस टाइम भी आपका लाइन कॉन्ट्रैक्टर बंद होना चाहिए। और ये जो आपका सर्किट डायग्राम है इसको एक बार अगर आप अच्छा से समझ लेते हैं, कभी भी इलेक्ट्रिक overhead crane में आपको काम करने में भी दिक्कत नहीं होगा। जो क्रेन ऑपरेटर रहेगा आपको जैसे ही बोलेगा कि मेन कॉन्ट्रैक्टर आपका ऑन नहीं हो रहा है, सबसे पहले आप तुरंत मेन हॉस्ट एक्सिलर्स सिटी और एलटी इसका मास्टर कंट्रोल देख लिए। देखने के बाद आपको क्या देखना है कि ए वन तक हमारा सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा। किसी भी हाल में ए वन तक सप्लाई नहीं आ रहा है। अगर ए वन तक सप्लाई आता, जैसे ही आप ऑन वाला पुश बटन दबाते तुरंत आपका ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर ऑन हो जाता। अगर एनओ में फॉल्ट है तो उस टाइम भी आप तुरंत पकड़ सकते हैं कि होल्ड नहीं हो रहा है, मतलब ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर का जो एनओ है ये आपका खराब हो गया है। इस तरह से दोस्तों स्टेप बाय स्टेप चेक करना पड़ता है। जब तक स्टेप बाय स्टेप चेक नहीं कीजिएगा तब तक आपका डाउट भी क्लियर नहीं होगा। जैसे मैं आज 50 बाय 15 टन का फेडरल कंपनी का crane के बारे में, फॉल्ट के बारे में बता रहा हूँ। वीडियो को जब तक शुरू से लेकर लास्ट तक नहीं देखिएगा तब तक आपका डाउट क्लियर नहीं होगा। अभी 8 नंबर फॉल्ट जो आपका क्रेन ऑपरेटर रहता है वो आपको क्या बोल रहा है वो भी जानना जरूरी है कि एक बार अगर हम ये जो मेन होस्ट है या एक्जुलरी होस्ट है पूरा हाविस कर देते हैं, तो हाविस करने के बाद दोबारा आपका गाड़ी ऑन नहीं होता है, तो उस टाइम क्या-क्या फॉल्ट होता है उस टाइम आपको समझ जाना है कि जो रोटरी लिमिट स्विच है तो ये हमारा पहले काम करना चाहिए था। अगर रोटरी लिमिट स्विच ठीक से काम नहीं किया है, इसका मतलब जो ग्रेविटी लिमिट स्विच है ये आपका कट गया है। जब आपका ग्रेविटी लिमिट स्विच, जिसको हम लोग वाइट लिमिट स्विच भी बोलते हैं, काउंटर वाइट लिमिट स्विच भी बोलते हैं, ये जब कोई कारण से एनो होगा तब भी ये लाइन कॉन्ट्रैक्टर आपका बंद हो जाएगा। और जब मैं मेन होस्ट का पैनल के बारे में आप लोगों को समझाऊंगा, आपके अंदर में सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। और अगर आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइनिंग करते हैं तब भी आपका डाउट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इसके बारे में जब दो से तीन घंटा आपके साथ हमारा अच्छा से बात होगा तो हर चीज़ को मैं अच्छा से आपको समझा सकता हूँ। सिर्फ यूट्यूब वीडियो में समझाना संभव नहीं होता है।
फेसबुक, टेलीग्राम, व्हाट्सएप, electrical का ग्रुप जितना सारा है सबका लिंक यूट्यूब चैनल का अबाउट में आपको मिल जाएगा। और फिर भी अगर कुछ डाउट है तो आप मेरा व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं हर रोज। आज के वीडियो के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।